नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन bansal, वास्तु कंसल्टेंट। मैं आप लोगों के लिए एक सीरीज़ बना रहा हूँ जिसमें Plot के चयन से लेकर गृह निर्माण तक और गृह निर्माण से लेकर गृहप्रवेश तक मैं आप लोगों को यूट्यूब के माध्यम से मैक्सिमम जानकारी इस सीरीज़ में दे रहा हूँ। मैंने जैसे पिछले प्रोग्राम में आपको बिल्डिंग मटेरियल के बारे में बताया था कि बिल्डिंग मटेरियल कहाँ किस दिशा में कैसे रखना चाहिए। हर दिशा के बारे में आपका Plot North फेसिंग है, ईस्ट फेसिंग है, वेस्ट फेसिंग है या साउथ फेसिंग है, या कॉर्नर का Plot है या टू साइड ओपन Plot है। मैंने हर तरह के Plot में बिल्डिंग मटेरियल उतारने के सेटअप के बारे में जानकारी दी थी और आज मैं आपको बताना चाहूँगा कि बिल्डिंग में कंस्ट्रक्शन किस प्रकार से करनी चाहिए, किस प्रकार से नींव की खुदाई करनी चाहिए। क्योंकि बिल्डिंग बनाने के लिए सबसे पहले तो मैप की तैयारी की जाती है। जब मैप डिज़ाइन हो जाता है तो उसके बाद गृह निर्माण की शुरुआत होती है। पानी के अंडरग्राउंड टैंक के बारे में, सबमर्सिबल के बारे में मैंने आपको पहले बताया है और आज जो बता रहा हूँ कि नींव की खुदाई कहाँ पर किस दिशा में कैसे करनी चाहिए। सबसे पहले तो नींव की खुदाई जो शुरुआत करनी चाहिए वो शुरुआत नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर से, ईशान कोने से करनी चाहिए। ईशान कोने से क्यों करनी चाहिए? क्योंकि ईशान कोने में जब भी खुदाई करते हैं तो वहाँ पर ईशान कोना सबसे नीचा हो जाता है और जब ईशान कोण नीचा होता है तो बिल्डिंग बनने में दिक्कत नहीं आती। ईशान कोने की से खुदाई शुरू करेंगे। आपका Plot North फेसिंग है तो ईशान कोने से खुदाई करते हुए पहले आप आग्नेय कोने में जाएंगे, फिर ईशान कोने से खुदाई करते हुए फिर आप उत्तर दिशा होते हुए वायव्य कोने में जाएंगे। उसके बाद आप वायव्य कोने से पश्चिम दिशा होते हुए नैऋत्य कोने तक पश्चिम दिशा की नींव की खुदाई करेंगे और सबसे बाद में आपने दक्षिण दिशा की नींव की खुदाई करनी है। आग्नेय कोने से दक्षिण होते हुए नैऋत्य कोने तक आपने नींव की खुदाई करनी है। जब आपकी नींव की खुदाई हो जाए तो उसमें आपने ध्यान रखना है जो आपका अपना नॉर्थ ईस्ट का भाग है यानी ईशान कोना है, वहाँ पर जो नींव से खुदी हुई मिट्टी निकली है उस मिट्टी को आपने वहाँ से हटाकर साउथ वेस्ट जोन में डलवाना है। ऐसा करने से मेरा अपना ये मानना है कि आपकी बिल्डिंग समय पे पूरी हो जाएगी और कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि आपकी पहली शुरुआत अच्छी होती है तो आगे के सारे सिस्टम अच्छे होते चले जाते हैं।
मेरी बातों को ध्यान से समझने की कोशिश करना, जो बातें मैं आपको बता रहा हूँ। अब इसके बाद आते हैं नींव की भराई। जहाँ आपके पंडित जी कहते हैं कि भूमि पूजन यहाँ इस दिशा में होना चाहिए, आप वहाँ पर भूमि पूजन कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपने ध्यान रखना है, जब आप भूमि पूजन करते हैं, नीम की ईंटें रखते हैं, तो वो ईंटें जो घर का मुखिया, जो घर का ऑनर है, जो Plot का मालिक है, वो अपने हाथों से रखें। और नीम की जो ईंटें हैं वो बिल्कुल इस तरीके से रखें, जो पांच ईंटें नीम की रखी जाती है, जैसे भी वो नीम की ईंटें रखी जाती है, वो सीधी रखी जाए या तिरछी रखी जाए, आपने जैसे हाथ छोड़ दिया यानी ईंट रख दी तो उसको दोबारा हिलाना नहीं है। जो नींव की पांच ईंटें हैं इस प्रकार से आपने लगानी है, जैसे आपने उसको रखा वैसे ही रखे रहने देना है, चाहे वो सीधी हो चाहे तिरछी हो, उसको नहीं छेड़ना है। Point clear. उसके अंदर आप तांबे के लोटे में जल रखते हैं, नाग नागिन का जोड़ा रखते हैं और दिया जलाते हैं। जो भी सिस्टम है जो आपके पंडित जी काम करवाते हैं वो काम आप करवा सकते हैं। बस ध्यान रखना है नीम की ईंटें हिलनी नहीं चाहिए, जैसी भी रखी गई है वो बिल्कुल सही है और वो नींव में दब जाती है। तो मेरा कहने का मतलब आप समझ गए हैं कि नीम की ईंटें कहाँ किस प्रकार से रखनी है। एक बात का और ध्यान रखना है, जहाँ आप नीम की ईंटें रखें तो वहाँ पर दोबारा खुदाई नहीं होनी चाहिए, वो ईंटें हिलनी नहीं चाहिए। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि नींव की भराई कैसे करनी है। नींव की भराई आपने साउथ वेस्ट कॉर्नर से शुरू करनी है। साउथ वेस्ट कॉर्नर से साउथ होते हुए, यानी नैऋत्य कोने से दक्षिण होते आग्नेय कोने तक, साउथ ईस्ट कॉर्नर तक आपने सबसे पहले साउथ की दीवार को भरना है। उसके बाद अंदर की जितनी भी डीपीसी है, आपके जितने रूम बने हुए हैं, टॉयलेट बाथरूम बने हैं, किचन बनी हुई है, पूजा रूम बने हुए हैं, तो पीछे से दक्षिण दिशा से भरते हुए आप आगे उत्तर दिशा की ओर आएंगे। पश्चिम की दीवार भी आप दक्षिण की दीवार के साथ साथ उठाएंगे। नैऋत्य कोने से पश्चिम तक और पश्चिम से वायव्य कोने तक नींव की भराई करें और उसके बाद साउथ वेस्ट कॉर्नर से नींव भरते हुए नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर की ओर आप आगे बढ़ेंगे। तो मेरा अपना ये मानना है कि आपकी बिल्डिंग समय पर पूरी होगी और बेवजह का खर्च नहीं होगा। तो जो बात आज मैंने आपको बताई है कि नींव की खुदाई कैसे करनी है और नींव की भराई कैसे करनी है, इस बात का आप ध्यान रखेंगे तो आपकी बिल्डिंग जल्दी करके पूरी हो जाएगी। मैंने जो सीरीज़ आपके लिए बनाई है, ये सीरीज़ मैं आप लोगों को कंप्लीट करके दूंगा। जो व्यक्ति अपना नया घर बनाता है उसके बहुत सारे सपने होते हैं। कुछ लोग तो उधारी की ज़िंदगी जी रहे होते हैं और कुछ लोगों के पास अपना पैसा होता है। चाहे उधारी की ज़िंदगी है, चाहे अपना पैसा है, चाहे बैंक लोन लिया हुआ है, चाहे अपने मार्केट से पैसा उठाया हुआ है, लेकिन घर तो बनाना है। जब घर बनाएंगे तो आप इन बातों का ज़रूर ध्यान रखें। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको सही लगी तो आप अपने घर को बनाते समय इन खास बातों का ज़रूर ध्यान रखें।
हमारे पिताजी द्वारा लिखित प्रथम पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो, जिसमें उन्होंने वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपना अनुभव भी लिखा है और इस पुस्तक को उन्होंने प्रिंट कराकर समाज में बांटा और समाज ने इस पुस्तक को पढ़कर भरपूर लाभ भी उठाया है। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप हमारी यह पुस्तक मंगवा सकते हैं। हमारी यह पुस्तक आपकी बिल्डिंग को बनाने में सहायक जरूर होगी। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं तो आप हमसे ऑनलाइन कंसल्टेंसी भी ले सकते हैं और आप हमारे यहाँ से मैप भी बनवा सकते हैं। हम आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं और आप हमसे ऑनलाइन सलाह लेना चाहते हैं तो आप हमसे ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं, अपने मैप पे कंसल्टेंसी भी ले सकते हैं। और आप हमारे यहाँ से अपने किसी भी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से वास्तुशास्त्र के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। और आप हमें अपने यहाँ साइट विजिट के लिए इनवाइट करना चाहते हैं तो आप हमें साइट विजिट के लिए भी इनवाइट कर सकते हैं। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको सही लगी तो मेरी इस वीडियो को आप लाइक भी करें और मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए जो ये सीरीज़ लेकर आया हूँ इसमें Plot चयन से लेकर गृह निर्माण तक और गृह निर्माण से लेकर गृह प्रवेश तक की मैक्सिमम जानकारी आपको मिलेगी। तो मेरी इस वीडियो को आप अपने सर्कल में फेसबुक ग्रुप पर और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि मेरी भी हिम्मत बढ़े और मैं भी आप लोगों के लिए अच्छी से अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश करूं। आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहे। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक और नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।